हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ आलू और चने की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अक्सर हमें कंफ्यूजन होता है कि हम सब्ज़ी में क्या बनाएँ, तो आप इस तरह आलू और चने की सब्ज़ी एक बार ज़रूर से बनाकर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी और साथ ही साथ ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर तैयार होती है। तो चलिए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है।
कुक विद फरा को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, तभी मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा।
आलू और चने की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक कप चना लिया था, जिसे मैंने ओवरनाइट सोक किया और इसका पानी मैंने ड्रेन कर लिया है। आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप खूब तेज़ गर्म पानी में इसे चार से पाँच घंटे भी भिगो सकते हैं। तो मैंने इसे ओवरनाइट सोक किया, उसके बाद इसे मैंने तीन चार पानी वॉश किया और इसमें हम इस्तेमाल करेंगे एक टीस्पून नमक। सबसे पहले हमें चने को बॉयल कर लेना है, तो मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हमें चने को ट्रांसफ़र कर देना है और इसी के साथ साथ इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो इसमें मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ और साथ ही में इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि चना हमारा अंदर से फीका ना लगे। तो इसमें मैं एक टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। अब इसकी कैप लगाकर इसे हमें हाई फ्लेम पर एक प्रेशर, उसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके इसे हमें चार से पाँच प्रेशर आने तक कुक कर लेना है। चने को आप बहुत अच्छे से सॉफ्ट होने तक कुक कर लीजिएगा। वैसे तो चने की वैरायटी पर डिपेंड करता है, कोई चना जल्दी कुक हो जाता है, कोई चना लेट में कुक होता है, तो आप चने को अपने हिसाब से कुक कर लीजिएगा। इसकी ग्रेवी के लिए मैंने कुछ Ingredients लिए हैं, जिसमें मैंने एक medium size का Onion लिया था, जिसे एकदम फाइन चॉप कर लिया है। अगर आपके पास चॉपर है तो उसमें चॉप कर लीजिएगा। और तीन हरी मिर्च है जिसे मैंने बीच से स्लेट किया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता है जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, और हाफ lemon लेंगे। और दो medium size का आलू लिया था जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो आप इस तरह आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिएगा। और कुछ पाउडर्ड स्पाइसेस लेंगे, जिसमें एक टीस्पून chole masala powder लेंगे, एक टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर लेंगे, हाफ टी स्पून garam masala powder, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून जीरे का पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लेंगे। नमक और मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। और एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और एक तेज़पत्ता लेंगे। एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट लेंगे। एक medium size का टोमेटो है जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है। आप इसकी जगह टोमेटो प्यूरी भी ले सकते हैं। तो चने को मैंने एक प्रेशर, उसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके चार से पाँच प्रेशर आने तक कुक कर लिया है। तो चलिए चेक करते हैं।
तो इस तरह आप एक चने को लीजिएगा और मैश करिएगा। जब चना बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा तो समझिए चना हमारा बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। तो अगर आपका चना नहीं कुक हुआ है तो आप इसे एक दो प्रेशर और आने तक कुक कर लीजिएगा। तो यहाँ मेरा चना बिल्कुल परफेक्ट कुक हुआ है। तो चलिए अब हम चने की सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब हमें एक प्रेशर कुकर लेना है और इसमें हमें 120 ट्वेंटी के करीब ऑयल ऐड कर देना है। यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। सब्ज़ी वगैरह मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल में ही अच्छी होती है। तो मैंने 120 ट्वेंटी एमएल के करीब ऑयल लिया है। तो ऑयल को हमें प्रॉपर गर्म कर लेना है। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, इसमें हम ज़ीरा और तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। जीरा और तेज़पत्ता जैसे ही हमारा क्रैकल हो जाएगा तो इसमें हम Onion ऐड करेंगे। अब गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके Onion को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। Onion को हमें जब तक फ्राई करना है, जब तक कि इसमें बहुत अच्छा सा गोल्डन सा कलर ना आ जाए। अब इसमें हमें हरी मिर्च ऐड कर देना है। Onion हमारी फ्राई हो चुकी है, तब इसमें हम पाउडर स्पाइसेस ऐड करेंगे। और थोड़ा सा इसमें हमें पानी ऐड कर देना है, जिससे कि पाउडर्ड स्पाइसेस हमारे जले नहीं। अब साथ ही में इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट हमें बहुत अच्छे से मसालों के साथ फ्राई कर लेना है, जिससे कि मसा, अदरक लहसुन में जो कच्चापन होता है, यानी कि रॉ स्मेल होती है, वो रिमूव हो जाए। अदरक लहसुन को मैंने दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लिया, उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। तो टमाटर को आप बारीक बारीक कट कर लीजिएगा या इसका पेस्ट बना लीजिएगा। तो जैसा आपको कन्वीनियंट लगे आप वैसा कर लें। अब टमाटर को हमें जब तक फ्राई करना है, जब तक कि टमाटर में जो एक्स्ट्रा पानी है वो रिमूव ना हो जाए और टमाटर हमारा बहुत अच्छे से गल ना जाए। तो टमाटर और सभी मसालों को मैंने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है, तकरीबन चार से पाँच मिनट तक। अब इसमें हमें आलू ऐड कर देना है। आलू को मसालों के साथ हमें दो मिनट तक फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके। आलू को मैंने मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है।
अब इसमें हमें चने को ऐड कर देना है। तो चने में जितना भी एक्स्ट्रा पानी था उसे मैंने ड्रेन कर लिया। और अब चने को भी हमें गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेना है। चना हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हमें ग्रेवी लगानी है। तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो इसमें मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। वैसे ग्रेवी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। आप आलू और चने की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी रहती है तो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसमें मैंने कुल मिलाकर एक कप पानी ऐड कर रहा है, तकरीबन one twenty five M L के करीब। अब इसकी लिड लगाकर इसे हमें एक प्रेशर आने तक कुक करना है। उसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके बस इसे हमें तीन से चार मिनट तक कुक करना है। तो गैस की फ्लेम को हाई करके इसमें मैंने एक प्रेशर लगाया, उसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके दो, पाँच मिनट तक इसे मैंने कुक किया था। तो ये देखिए, आलू और चने की सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी डिलीशियस ये सब्ज़ी देखने में ही लग रही है और आलू भी हमारी बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब इसमें हमें धनिया पत्ता ऐड करना है और थोड़ा सा नींबू का रस। तो इसमें मैंने हाफ नींबू का रस ऐड किया है। नींबू का रस डालने से सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो आपने देखा ही होगा इस सब्ज़ी को बनाना कितना आसान है और ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी कितनी डिलीशियस और टेस्टी लग रही है देखने में ही और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे पूरी, पराठा, रोटी, चावल किसी के साथ सर्व करिए, बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो आप भी इसे ज़रूर से बनाकर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर भी कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.